Hello guys, welcome back to info Katta family. और फाइनली गाइस आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि silver में किस प्रकार से हम ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो जो आपका डिमांड था कि सर आप बताइए silver में कैसे ट्रेडिंग करते हैं, उसके ऊपर एक वीडियो लेके आइए डिटेल में, तो वो वीडियो आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और स्किप नहीं करना है, थोड़ा रुको, क्या बता रहा हूँ वो सुनो। इन्फो कट्टा के ऊपर जो मैं वीडियो डाल रहा हूँ ना, ये इस चैनल का आखिरी वीडियो है। रीजन क्या है, MCX कट्टा नाम से एक अलग से चैनल बनाया हुआ है जिसके ऊपर मैं डेली अब लाइव आ रहा हूँ। अगर आप यहाँ पे देखोगे लगभग 4000 सब्सक्राइबर्स यहाँ पे हो चुके हैं, दो लाइव स्ट्रीमिंग यहाँ पे हो चुकी है। तो जो डेली लाइव यहाँ पे बैंक निफ्टी का और क्रूड का हो रहा था, वो अभी MCX कट्टा पे crude oil, natural gas, silver, gold, ये सिर्फ इसके ऊपर ही रहेगा। तो MCX के बारे में जो भी वीडियोज रहेगी वो इस चैनल पे आने वाली है। उसके साथ फ्री में लर्निंग, जिसको भी ट्रेड करना आता नहीं है ना, यहाँ पे आ जाओ, मैं आपको सिखा दूंगा फ्री में। तो इस चैनल के ऊपर जो भी कंटेंट रहेगा, जो भी चीजें रहेगी, फ्री रहेगी। फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अब शुरू कर लेते हैं। तो वन बाय वन टॉपिक तो आप सबने दिए ही है लाइव में कि क्या क्या हमें चाहिए, तो सब क्वेश्चंस में लेके बैठा हूं। शुरुआत करते हैं, किस चार्ट को हमें देखना होता है। अगर silver में हमें ट्रेडिंग करनी है तो सबसे इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आज तो लाइव में कितने लोगों ने पूछा कि सर चार्ट देखना कहाँ पे, सर्च क्या करना है। तो ट्रेडिंग व्यू पे आप आओ, ट्रेडिंग व्यू पे आने के बाद S I L V E R silver type करो, स्पेस दे दो, एफ यू टी टाइप करो, ठीक है। silver टाइप किया, एफ यू टी टाइप किया, ये देखो यहाँ पे silver फ्यूचर, उसके सामने MCX लिखा होना चाहिए और इंडिया का फ्लैग होना चाहिए, ठीक है। MCX मतलब क्या है, मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज, ठीक है। तो इसके सामने ये जो चार्ट है, इस चार्ट के ऊपर हमें क्लिक करना है। क्लिक कर दिया, ये आपके सामने आ गया silver फ्यूचर का चार्ट। इसको हमें देख के ट्रेडिंग करना है ऑप्शन में या तो फ्यूचर में, जो आपकी मर्जी, ठीक है। अब क्या है, लॉट साइज क्या होता है। नॉर्मली आज मैंने पोल लिया था कि आप फ्यूचर में ट्रेड करते हो कि आप ऑप्शन में ट्रेड करते हो। 80% लोगों ने वोटिंग किया था कि हम ऑप्शन में ही ट्रेड करते हैं, फ्यूचर में हम ट्रेड नहीं करते हैं। क्यों? फ्यूचर में कैपिटल ज्यादा लगता है, ऑप्शन में 20,000 कैपिटल से भी ट्रेडिंग हो जाता है और प्रॉफिट ऑप्शन में अच्छा हो रहा है। silver ऑप्शन में प्रॉफिट जो है वो अच्छा हो रहा है। हम वन बाय वन देखते हैं। तो लॉट साइज कितना है, 30 का। जैसे बैंक निफ्टी का 25 का लॉट साइज है और आने वाले दो महीने के बाद 15 का होने वाला है, तो यहाँ पे 30 का लॉट साइज है, ठीक है। मतलब क्या है, अगर 50 पॉइंट आपने बुक कर लिए तो 50 इंटू तीस लगभग 1500 रुपए का आपका प्रॉफिट यहाँ पे हो जाएगा, 30 का लॉट साइज। उसके साथ में अगर अभी यहाँ पे देखो प्रॉब्लम क्या होता है, बाय करते समय सर बाय नहीं हो रहा है, सर ऑर्डर नहीं अटक रही है, लिमिट ऑर्डर आपको लगानी पड़ेगी कंपलसरी। जैसे आप स्टॉक को बाय करते हो, जैसे आप क्रूड ऑयल को बाय करते हो, उसी प्रकार से आपको लिमिट ऑर्डर लगानी पड़ेगी। लिमिट ऑर्डर लगा के आपको बाय करना है। कभी कभी क्या होता है, इसमें जो प्राइस है ना वो बैंक निफ्टी निफ्टी जैसा मोमेंटम नहीं देता। बैंक निफ्टी का कैसे है, अगर 50 से सौ गया तो 65 70 ऐसे धीरे धीरे जाता है ना, वन बाय वन। ऐसे यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे क्या है, अगर 300 पे है सीधा 320, 350, 400, 450 ऐसे। तो यहाँ पे या फिर सडनली 350। तो यहाँ पे जब आप बाइंग करोगे, जिस भी लेवल पर प्राइस अभी आपको दिख रहा है ना, उस प्राइस के दो दस बीस आगे का ही डाल दो तो ही आपका बाय होगा, तो ही आपका बाय होगा, अदरवाइज बाय नहीं होगा। जल्दी बाय नहीं होगा, क्योंकि इसमें बायर सेलर थोड़े कम है, लोगों को अभी तक पता नहीं है ज्यादा लोगों को, तो धीरे धीरे पता चलेगा। यहाँ पे भी वॉल्यूम बढ़ेगा, जैसे अभी क्रूड ऑयल में वॉल्यूम अच्छा खासा हो चुका है, ठीक है। तो लॉट साइज कितना है, तीस का है। बाय कैसे करना है, लिमिट ऑर्डर लगा के बाय करना है। आप एक और भी काम कर सकते हो, आप स्टॉप लॉस मार्केट का ऑर्डर डाल सकते हो। स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर मतलब क्या कि आपको अगर 400 पे बाय करना है तो आपको क्या करना है, 400 का ऑर्डर लगाना है और स्टॉप लॉस मार्केट डालना है। मतलब 400 का प्राइस ट्रिगर जैसे ही होता है तो उसके बाद जो भी प्राइस रहेगा मार्केट का, उस प्राइस पे वो बाय होगा। तो वो 420 पे भी हो सकता है, 380 पे भी हो सकता है, कहीं पे भी बाय हो सकता है, ठीक है। तो स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर लगाना सीखो, इजी है। अगर आपको नहीं पता कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताओ, मैं उसके ऊपर वीडियो लेके आऊंगा, ठीक है। रिस्क कितना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, कैपिटल कितना लगता है वो भी चाहिए हमें। तो 20 से पच्चीस हजार के कैपिटल में आप silver में ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। रिस्क कितना रहेगा, तो मेरे हिसाब से 50 से 70 पॉइंट का स्टॉप लॉस आपको लगाना जरूरी है अगर आप silver में ट्रेड कर रहे हो तो, क्योंकि फ्लक्चुएशन जो है, जो वोलेटिलिटी है, जो मोमेंटम है, वो डेंजर है। डेंजर मतलब क्या देखना है, अभी जो चालू है मार्केट, आज के मार्केट का आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूं। ये देखो नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल, यहाँ पे जब ब्रेकडाउन हुआ सुबह लाइव में मैंने ये दिखाया था, आज जो बैंक निफ्टी का सुबह का लाइव हुआ उसमें मैंने ये दिखाया था, लेवल भी बताया था। ये देखो ब्रेकडाउन हुआ, उसके बाद ये रहा ब्रेकडाउन, नीचे कितना आया है 1100 पॉइंट, कितना 1100 पॉइंट, उससे भी ज्यादा नीचे है। Let me check it again, 1380 point नीचे आया है, ठीक है। उसके बाद जब बाउंस लगाया नीचे से, यहां से सोलह सौ पॉइंट ऊपर। अब फिर से ऊपर से नीचे आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि वॉल्यूम अच्छा खासा, वोलाटिलिटी अच्छी खासी। वॉल्यूम ऑप्शन में कम है, आपको लगेगा कि यार अभी सर आपने बोला था कि वॉल्यूम कम है, ऑप्शन में बायर सेलर कम है, फ्यूचर में ज्यादा लोग ट्रेडिंग करते हैं silver में, इसलिए यहाँ पे मोमेंटम अच्छा आ जाता है, ठीक है। तो कैपिटल आपका हो गया पच्चीस हजार के आसपास, रिस्क कितना होगा आपका पंद्रह सौ के आसपास, पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस, टारगेट कितना होगा मिनिमम मैं बोलता हूँ डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट आपको मिलने ही चाहिए। जो मैंने फ्री टेलीग्राम चैनल में कॉल दिया हुआ है उसमें उतना टारगेट मिल रहा है। MCX कट्टा नाम से डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाके ज्वाइन कीजिए, ठीक है। Telegram channel MCX Katta. Okay, momentum का टाइम क्या होगा? सुबह 11 से 12 के बीच में, शाम को 3 से 5 के बीच में, और उसके बाद 7 से 9 के बीच में, जो मैंने ऑब्जर्व किया हुआ है। तीन टाइमिंग है, कौन से कौन से? 11 से 12 के आसपास सुबह, शाम को तीन से पांच के बीच में, जैसे ये अपना मार्केट खत्म होता है यहाँ पे मोमेंटम आता है, और सात के नौ के बीच में, मतलब सेवन टू नाइन पीएम उसके बीच में। तो तीन टाइमिंग मैंने आपको बता दिया जिस टाइमिंग पे आप कर सकते हो। उसके बाद क्या है, बाइंग एंड सेलिंग का टॉपिक। अच्छा, बाइंग सेलिंग मैंने आपको बता दिया किस प्रकार से करनी है, राइट। बाइंग सेलिंग कैसे करनी है, लिमिट ऑर्डर लगाना है कंपलसरी, ठीक है। ओके, एक्सपायरी कब होती है, which is very very important. So monthly expiry होती है मंथ एंड के टाइम पे, 25 से 30 के बीच में इसका एक्सपायरी होता है। अभी जो चल रहा है ना, अभी जो करंटली है उसका मैं आपको बता देता हूं। 26 अप्रैल को अभी अप्रैल मंथ का एक्सपायरी है, 26 ऑफ अप्रैल को इस मंथ का एक्सपायरी है। तो ये जब खत्म होगा 26 या 25 मई को एक्सपायरी होगा, मतलब सीधा एक महीने के बाद। तो इसमें प्रीमियम डीके के जो चांसेस है वो काफी कम है, प्रीमियम डीके इसमें काफी कम होता है। इसमें आप लॉन्ग होल्डिंग के लिए भी ले, ले सकते हो, ठीक है, लॉन्ग होल्डिंग भी ले, ले सकते हो। आपका, आपको पता ही है फ्री टेलीग्राम चैनल में कॉल मिलता है, उसके ऊपर आप ट्रेडिंग करोगे तो भी चलेगा। Time frame which is very very important, five minutes and fifteen minutes. Time frame कौन सा आप फॉलो कर सकते हो इसमें, पांच मिनट का और पंद्रह मिनट का, ये दो टाइम फ्रेम आप इसमें फॉलो कर सकते हो, ठीक है। पांच मिनट का टाइम फ्रेम मैं यूज करता हूं लाइव में और देखने के लिए भी। चार्ट का मैंने बताया। silver मिनी, silver मिनी अगर आप सेम silver मिनी लेने जाओगे तो होगा नहीं, silver मिनी का चार्ट भी अलग है। अगर आप यहाँ पे देखोगे S I L V E R silver F U T, तो silver micro future, silver mini future, तो ये दोनों अलग है, इसका चार्ट भी अलग है, मोमेंटम इसका अलग है, सब कुछ अलग है। बेनिफिशियल क्या रहेगा, silver फ्यूचर में ट्रेड करो, मूवमेंट अच्छा होता है। silver फ्यूचर के ऑप्शन में ट्रेड करो, कैपिटल कम लगता है पर अच्छी खासी ट्रेडिंग होती है, ठीक है। सारे टॉपिक्स मैंने यहाँ पे कवर कर लिए हैं। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि यार कोई टॉपिक इसमें मिस हो गया सर, ये आपका बताना रह गया, तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताओ, उसके ऊपर फिर एक शॉर्ट वीडियो बना दूंगा मैं, ठीक है। एक शॉर्ट वीडियो आ जाएगा। फिर से रिपीट करता हूँ, टाइमिंग मैंने बताया, लॉट साइज मैंने बताया, रिस्क रिवॉर्ड कैपिटल कितना लगेगा वो मैंने बताया, मोमेंटम का टाइमिंग मैंने बताया, बाइंग कैसे करना है वो मैंने यहाँ पे आपको एक्सप्लेन किया।
उसके बाद एक्सपायरी कब लगानी है, ऑर्डर कैसे लगानी है वो बताया, टाइम फ्रेम मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है, S L M stop loss market वो आपको मैंने बता दिया, ऑर्डर कैसे लगानी है, चार्ट कौन सा देखना है वो भी बताया, ठीक है। So this is all about how to trade in silver. अगर कोई क्वेश्चन है कमेंट कीजिए, लाइक करिए वीडियो को अगर आपको पसंद आया है तो, नहीं आया है तो भी आप लाइक कर सकते हो। चलो सो फिर मिलते हैं गाइस अपने आपके कट्टे पे, तब तक के लिए जय हिंद।